सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, सो स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। जिस चीज का था आपको इंतजार वो लेके आ गया हूं मैं आप सबके साथ, CA final audit 6 days revision planner. Yes sir. So इससे पहले कुछ महीने पहले मैंने आपके साथ शेयर किया था 12 डेज का रिवीजन प्लानर जो आपके फर्स्ट रिवीजन ऑफ ऑडिट के लिए था। अब मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ 6 डेज का रिवीजन प्लानर। सर ये किसके लिए एप्लीकेबल है? पहले तो उन बच्चों के लिए ये जिन्होंने अपना 12 डेज का रिवीजन प्लानर ऑलरेडी कवर कर लिया या पहले एक बार ऑडिट की रिवीजन कर लिया, तो अब ये 6 डेज में आप कैसे करोगे मैं पूरा इसमें गाइड करूंगा। प्लस जिन बच्चों ने रिसेंटली फास्ट ट्रैक बैच या रेगुलर बैच कंप्लीट किया है वो भी इस 6 डेज रिवीजन प्लानर को फॉलो करके चल सकते हैं, क्योंकि सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स अभी आपके माइंड में एकदम फ्रेशली सेट है। अब सर कैसे कैसे आपने क्या क्या करके चलना है ध्यान से समझना। ये सारे टॉपिक्स हैं, डे वाइज मैंने आपको बता दिया कितना कितना घंटा किस किस टॉपिक में ऑलमोस्ट लगना चाहिए ऑन एन एवरेज, बिल्कुल आपके शूज में पैर रख के, जैसे कहते हैं ना एम्पथाइज करके पूरी की पूरी मैंने आपके लिए लिस्ट बनाई है। तो सबसे पहले सर हम स्टार्ट करेंगे सबसे स्कोरिंग और आसान टॉपिक्स के साथ, professional ethics, S Q C one, S A two twenty. इन दोनों ही टॉपिक्स को अगर आप सिर्फ ऐड कर दो ना, 20 से 25 नंबर तो आपके एग्जाम के यहीं बन गए। क्या बात कर रहे हो सर? सो 8 से 9 घंटे में मान के चल रहा हूँ प्रोफेशनल एथिक्स में आपको लगेंगे, ठीक है सर। इसके साथ साथ जो भी आपने क्वेश्चंस क्वेश्चन बैंक में मार्क कर रखे हैं प्लीज उनको भी साथ साथ गो थ्रू करके चलना। And after that S Q C one S A two twenty में भी 2 से 3 घंटे जा सकते हैं। मुझे लगता है नोट्स को कवर करने में लगभग 1 से 1.5 घंटा आपको लगेगा अगर आपका पूरा फ्लो पे कमांड है। उसके बाद जो क्वेश्चन बैंक है उसको करने में भी 30 टू 45 मिनट्स लग सकते हैं, बिकॉज अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं हमारे एस क्यू सी वन और एस ए टू ट्वेंटी में। देन सर डे 2 पे मैंने आपके पास ये वाले स्टैंडर्ड्स रखे हैं। अगेन स्टैंडर्ड्स में आपको अप्रोच क्या फॉलो करनी है, फटाफट नोट्स को गो थ्रू करना है, फटाफट नोट्स को गो थ्रू करना है, जहां जहां 3 3 4 4 5 5 पॉइंट्स दे रखे हैं उन एरियाज को बस याद करते हुए चलना है और फिर क्वेश्चन बैंक कवर करोगे। जैसे ही आप क्वेश्चन बैंक पे जाओगे तो अब तक तो आपने ये देख लिया होगा कि सर 80 टू 90% क्वेश्चन हमको डायरेक्ट ही मिलते हैं, वो जो 15 से 20% इनडायरेक्ट क्वेश्चन है उनको आपने बस अच्छे से गो थ्रू करके चलना है, ठीक है। तो अगर आपने अपनी फर्स्ट रिविजन में फर्स्ट रिवीजन में उनके स्टिकी नोट्स वाली समरी बना रखी है तो वेरी गुड, नहीं बना रखी तो भाई साहब इस रिवीजन में बना लेना, बिकॉज नेक्स्ट रिवीजन फास्ट करने में वही चीज आपकी हेल्प करेगी, ठीक है sir. Then sir sticky notes वाली समरी समझ गए ना सर? समरी मतलब सपोज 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 मैं एस ए टू फोर्टी का एक क्वेश्चन कर रहा हूं, एस ए टू फोर्टी का एक क्वेश्चन है जहां पे सर एक क्वेश्चन होता है जिसमें management fictitious journal entry pass करती है लगभग मार्च के महीने में, ठीक है। उस क्वेश्चन को अगर आप सॉल्व करोगे, जिस जिस बच्चे ने कर रखा है, सबसे पहले एस ए टू फोर्टी का रेफरेंस आता है, फिर आप बोलते हो management override of controls, management override of internal control through fictitious journal entry, ऐसे ही एग्जांपल देता है पहले पैरा में। दूसरे पैरा में आते हैं सर प्रोविजंस ऑफ विड्रॉल, जो हम एस ए टू फोर्टी में पढ़ते हैं, ठीक है सर। तीसरे पैरा में आते हैं सेक्शन 143 सब सेक्शन 12, और उसके बाद आती है पता है किसकी रेफरेंस, क्लॉज 11। 11 मुल्कों की पुलिस डॉन को ढूंढ रही है क्योंकि डॉन ने फ्रॉड किया है। So clause 11 para 3 of your CARO 2020। You got the point और नॉट? Yes sir. तो वैसे अब आप इस क्वेश्चन को रिवाइज करने जाओगे तो 10 से 15 मिनट लग जाएंगे, ठीक है, 5 5 10 10 मिनट लग जाएंगे। बट फटाफट अगर आपने इस अपनी खुद की लिखी हुई समरी को गो थ्रू किया तो आपके लिए चीजें काफी आसान हो सकती हैं। सो एटलीस्ट जितने भी आपके ट्रिकी ट्रिकी क्वेश्चन हैं, इन स्टैंडर्ड्स में ज्यादा क्वेश्चंस नहीं रहेंगे, हर स्टैंडर्ड में एक दो ही होते हैं, ठीक है सर।
उनके लिए, उनके लिए मैं चाहूंगा कि आप स्टिकी नोट्स पे समरी एटलीस्ट बना के चले, अगर फर्स्ट रिवीजन में नहीं बनाई, ताकि नेक्स्ट रिवीजन में आपकी चीजें एकदम फटाफट हो सके। गॉट इट सर? तो इस तरह से आप ये स्टैंडर्ड्स कवर करके चलेंगे। Same goes with your day 3, again मैंने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग रखे। अब आप कई सारे बच्चे बोलेंगे सर ये अदर स्टैंडर्ड्स वाली सीरीज इतनी जल्दी कैसे आ गई, तो भाई साहब मेरे से मत पूछो, आईसीआई से पूछो। जो मई 24 के एग्जाम थे, ओहो हो माहौल थोड़ा सा गर्म हो रहा है। <laughs> मैंने कहा जो मई 24 के एग्जाम थे सर, 15 नंबर के, 15 नंबर के अदर स्टैंडर्ड्स पूछे, तो इनको हल्के में नहीं लेने का, अच्छे से करने का, ताकि बढ़िया बढ़िया नंबर ये आपको स्कोर करके दे। तो अगर मैं सिर्फ स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड की गेम बता दूं तो ये आपके पेपर में कम से कम नाना करके 50 से 60 नंबर के देखने को मिल सकते हैं। तो यहां पे आपके 20 नंबर हो गए, 50 से 60 नंबर ये हो गए। सर आप ये कहना चाहते हो ये सारा मिला के ही लगभग हमारा 65 टू 70 मार्क्स कवर करेगा? मैं नहीं, आईसीआई भी बोलता है, आप उनकी वेबसाइट पे वेटेज चेक कर सकते हो। तो यही बात वहां पे भी लिखी हुई है। इसके बाद सर पीएसयू ऑडिट इन्होंने नहीं पूछा था मई 24 में, इस बार आएगा, अच्छे से करने का। मैंने रिवीजन वीडियो भी डाल रखे है, 1.5 आवर्स में पूरा का पूरा PSU audit with question bank cover करा रखा है। तो अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी और आपको पीएसयू ऑडिट में दिक्कत है, प्लीज जाके वो वीडियो देखो, मजा आ जाएगा। फिर सर हम करेंगे ड्यू डिलीजेंस, फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन, इनकी भी प्यार भरी रिवीजन वीडियोस जल्दी यूट्यूब चैनल पे आने वाली हैं, स्टे ट्यून्ड, ठीक है सर। फिर आएगा sir chapter 4 R A I C and then revise ऐसे 242 299, because बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है, जिस सीरीज को आपने फर्स्ट सेकंड डे पे, सेकंड डे पे लगभग 5 से 6 घंटे लगा के कवर किया था, अब आपको उसको 2 घंटे में कवर करना है। करोगे? करेंगे सर। उसके बाद आएगा डे नंबर 5। डे नंबर 5 पे ऐसे 700 हमारी फेवरेट सीरीज, इंटर में पड़ी थी, फाइनल में वापस आती है, ढेर सारे नंबर दे जाती है, हर बार इसका एक क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है सर। उसके बाद ड्यू डिलीजेंस, फॉरेंसिक और इन्वेस्टिगेशन में इस बार मुझे लगता है इन्वेस्टिगेशन का क्वेश्चन पिछली बार आ गया था, तो ड्यू डिलीजेंस और फॉरेंसिक में से एक क्वेश्चन पक्का आ सकता है, तो प्लीज इन पे थोड़ा फोकस करके चलना। क्या शुभम सर ने कहा इन्वेस्टिगेशन नहीं करना? नहीं सर, करना तो है, बट फोकस किस पे करना है? ड्यू डिलीजेंस और फॉरेंसिक पे एक स्पेशल प्यार भरा फोकस बना के चलेंगे, ठीक है सर। फिर आएगा एनबीएफसी ऑडिट। एनबीएफसी ऑडिट का अगेन लास्ट टाइम क्वेश्चन आ गया था, पर फिर भी ठीक से कर लेना, क्या पता एमसीक्यू वगैरह इसे पूछ ले। चैप्टर 2 ऑडिट प्लानिंग भी अच्छे से करके चलेंगे। चैप्टर 2 और चैप्टर 4 में से एक क्वेश्चन इन दोनों में से किसी एक में से आ सकता है। Then sir CARO 2020 is again one of the favourites of ICAI, still I have given you 1 hour. Inter में भी था, फाइनल में भी था, याद भी करा रखा है अच्छे से क्लॉजेस वगैरह, इन क्लॉजेस को डेप्थ में पढ़ के जाना, तभी 1 घंटा दिया, ठीक है सर। देन ऐसे 315 330 बहुत ही हल्के हल्के छोटू छोटू से क्यूट क्यूट से ऐसे हैं, दो तीन दो तीन क्वेश्चन ही है इसमें ढंग के जो आपको याद करके चलने होते हैं। इसके लिए आप अगर क्वेश्चन बैंक भी ढंग से करके चलोगे साथ में तो काफी है। देन सर बैंक ऑडिट की बात करते हैं, 50% of the bank audit should be done on day 5। इसके लिए आप 3 से 4 घंटे दे सकते हो। 50% का मतलब है जो इनिशियल प्रोविजन है SLR, CRR, internal control plus assets में एडवांसेस वाला कुछ पोर्शन आप अच्छे से कवर करके चलो। देन बाकी बचा 50% अगले दिन सुबह उठ के 3 से 4 घंटे करके निकाल के निपटा देना, और कोशिश करना लगे हाथों इसका क्वेश्चन बैंक भी कवर करके चलो, ठीक है सर। फिर उसके बाद इमर्जिंग एरियाज आप उठा सकते हो, 1.5 घंटे से ज्यादा मुझे नहीं लगेगा। अगेन इसमें जो प्राइमरी फोकस एरिया होगा वो आपके प्रिंसिपल्स होंगे, ठीक है। प्लस प्रिंसिपल्स के साथ साथ जो जो उन्होंने वो स्टेप वाइज अप्रोच दे रखी है ना, integrated step wise approach for B S B R S R reporting, उसका क्वेश्चन आपके आरटीपीवी नवंबर 24 में आया था। तो जो स्टेप वाइज अप्रोच है इसकी B R S R reporting की, उसको भी अच्छे से करके चलना। बाकी इनिशियल प्रोविजंस को आप एक बार गो थ्रू करके चल सकते हो। उसमें से अगर एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आ गया, जैसे 6 सीज ऑफ कैपिटल है, उसमें एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग पे नोट वगैरह आ सकते हैं। तो इनिशियल प्रोविजंस को एक बार अच्छे से गो थ्रू करके फोकस कहाँ रखेंगे, प्रिंसिपल्स पे और आखिरी में बी आर एस आर की स्टेप वाइज रिपोर्टिंग पे। Then sir S A five forty करके चलेंगे, one of the favourite topics of ICAI, one point five hours मैंने इसको दिए हैं। अगेन इसकी भी यूट्यूब पे रिवीजन वीडियो अवेलेबल है 30 मिनट्स की, कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है आप रिवीजन को रेफर करके सेल्फ रिवाइज करके रिकॉल करके क्वेश्चन बैंक करके आगे बढ़ सकते हो। Best part about S A five forty is इसके क्वेश्चन बैंक में कुछ भी नया नहीं मिलेगा, कुछ भी नया नहीं मिलेगा। Trust me when I say this. जैसे ही आप एक बार नोट्स को रिवाइज करोगे, नोट्स के साथ साथ ही आपका क्वेश्चन बैंक कवर हो जाएगा, बिकॉज क्वेश्चन बैंक में सारे के सारे डायरेक्ट क्वेश्चंस आईसीएआई पूछता है, ठीक है सर। देन लास्ट में आ जाता है सबसे बढ़िया, सबसे न्यारा हमारा डिजिटल ऑडिट। डिजिटल ऑडिटिंग के लिए क्या है सर, मैंने आपको 3 से 4 घंटे दिए हैं, इसको एक बार रीड थ्रू करके चलना, ठीक है सर। प्लस इसमें प्राइमरी फोकस आप क्वेश्चन बैंक पे करोगे, जो टॉपिक्स क्वेश्चन बैंक में दे रखे हैं ज्यादातर चांसेस यही हैं कि वही आईसीएआई शायद एग्जाम में रिपीट करके चले। इसके बाद जैसे ये 6 दिन आपका ऑडिट कवर हो जाता है, कोशिश करना वो जो आपने रूटीन बना रखा है ऑडिट को रोज पढ़ने का, 2 से 3 घंटे लगा के जो भी आपको टॉपिक सही लगे उनको आप उठा उठा के रिवाइज करते रहो, ताकि ऑडिट के साथ एक अच्छा टच बना रहे। सर हमको और चीजें क्या ध्यान में रखनी है, प्लीज ध्यान से समझना। सबसे पहले तो आपने अगेन नोट्स और क्वेश्चन बैंक पे फोकस करके चलना है। इजीली आप 70 प्लस ऑडिट में स्कोर कर पाओगे। कई सारे बच्चों ने मई 24 जैसे मजेदार टफेस्ट पेपर में भी किया, आप भी नवंबर 24 का तो फिर भी कह रहे हैं ऑडिट का पेपर सर मीडियम लेवल आना चाहिए, तो उसमें तो आप इजीली अच्छे स्कोर कर पाओगे। अगर सेकंड रिवीजन में भी आपको लगता है कि कुछ कॉन्सेप्ट्स रिकॉल नहीं हो रहे, टेंशन में नहीं लेना, सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता था, even though all India rank 8 I, don't worry, it is normal. क्या करने का है सर, प्रॉब्लम पे और ज्यादा प्रॉब्लम के बारे में सोचने का है, स्ट्रेस लेने का है, टेंशन लेने का है, नहीं, चुपचाप रिवीजन वीडियो देखो, रिकॉल करो क्या फ्लो शुभम सर ने बताया था, ठीक है, उसी से जैसी फ्लो रिकॉल हो जाए वहां पे छोड़ मत देना, सेल्फ रिवाइज भी करना, ताकि आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस आ सके कि हाँ अब मुझसे चीजें हो रही हैं। You are getting the point? हाँ सर, ये मैंने आपको एक सीक्रेट बताया है, किसी और को मत बताना, ठीक है सर। प्लस आपके पास पूरे 6 दिन दिए, ऐसा नहीं मैंने एक दिन दिया तो आप फटाफट रीड करके आगे बढ़ गए, हो, हो गया, ऐसे नहीं। Full 6 days I have given you, so make sure you are learning all the key topics. Key topics का मतलब है जहां भी हर हेडिंग के नीचे चार पांच चार पांच पॉइंट दे रखे हैं उनको आप अच्छे से करके चलोगे, ठीक है बॉस, ठीक है सर।
प्लस बाकी डिस्क्रिप्टिव टॉपिक्स के साथ ऐसा नहीं छोड़ दिया, उनको भी रीड और अंडरस्टैंड करके चलना। कल को अगर उन पे कोई केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आया, you should be able to deal with it. यहाँ पे आप हेल्प ले सकते हो रिवीजन वीडियोस की, बट ये नहीं कि इसी के भरोसे बैठ गए, अरे मैं पूरा दिन रिवीजन देख रहा था ऑडिट हो गया। ना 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 ना, रिवीजन वीडियो से बस फ्लो रिकॉल होता है। Self revision is the thing that will give you the confidence. Plus क्या आईसीएआई ने, क्या आईसीएआई ने अलाउ कर दिया रिवीजन वीडियोस को एग्जाम सेंटर ले जाना? नहीं सर। तो एग्जाम सेंटर में तो खुद ही को ले जाना पड़ेगा, खुद ही का दिमाग ले जाना पड़ेगा। तो जितना खुद रिकॉल करोगे, जितना खुद चीजों को रिवाइज करोगे, उतना अच्छे से आप पेपर लिख पाओगे। Got it, got it sir. Then apart from this मैंने आपको क्या बोला, फ्लो ऑफ पॉइंट्स रिकॉल करके चलो, मेमोरी टेक्निक्स जो क्लास में बताई हैं अब वो आपको काम आएंगी, ठीक है। अब वो आपको पता चलेगा कि यार हाँ, जो जो चीजें समझी थी वो तो उससे कुछ याद नहीं आ रहा, बट जो आपको राहुल और अंजलि की कहानी बताई थी एसक्यूसी वन में, वो आपको इंटीग्रिटी के फैक्टर्स याद कराएगी, ठीक है sir. Then solve the questions which you have marked in your earlier revisions. अब इसके बाद भी अगर कोई ट्रिकी क्वेश्चन लगता है तो उसको नेक्स्ट रिवीजन के लिए मार्क करो। कहीं भी असिस्टेंस की जरूरत पड़ती है, आपके पास मेरा डाउट सपोर्ट नंबर है, ठीक है। जिन बच्चों के पास डाउट सपोर्ट का एक्सेस नहीं है, एक बार आप अपने गूगल ड्राइव में जाओगे तो डाउट सपोर्ट की डिटेल्स आपको वहां पे मिल जाएंगी। फिर भी नहीं मिलती तो आप एक बार मेरे को मेल डाल सकते हो, ca shubham keswani, यही है ना मेरा नाम, हाँ sir, C A Shubham Keswani at Gmail dot com. तो इस पे आप अपनी बैच रिसीट दे देना, मैं आपको डाउट सपोर्ट की डिटेल शेयर कर दूंगा। तो अप्रोच क्या फॉलो करनी है, सिंपल चीजों को समझना है, याद करना है और रिकॉल करके आगे बढ़ जाए। ट्रस्ट मी, मजा आ जाएगा। अब कई बच्चों के मन में आएगा सवाल, सर क्या, कई बोलेंगे सर छह दिन ऑडिट क्यों पढ़े, रोज दो दो घंटा पढ़ते हैं, मत पढ़ो पूरा ऑडिट एक साथ। फिर जब 1.5 डेज में साथ में पढ़ना पड़ेगा ना, तब मजा आ जाएगा गुरु। फिर बोलोगे सर सारा ना इतना सारा कोर्स एक साथ हो नहीं रहा, तब वो करोगे। तो अभी जब छह दिन मिल रहे हैं, चुपचाप ऑडिट को करो, क्योंकि इसके बाद तीन दिन में करना है, फिर तीन दिन के बाद 1.5 डेज में हो पाएगा। आपको बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? आ रही है सर। तो जो मैं आपको बोल रहा हूं ना, it is all about experience. I have seen students, I have talked to students. जिन बच्चों से 1.5 डेज में चीजें नहीं होती और होती हैं, उनमें यही फर्क होता है। 1.5 डेज से पहले जिसने ऑडिट एक साथ संभाल रखा होता है वही 1.5 डेज में संभाल पाता है। बता रहा हूं, ये एक और सीक्रेट मैंने तुमको बता दिया, ठीक है। सो ट्रस्ट मी, मजा आ जाएगा। I have full faith on you. तुमको भी देखो थोड़ा अपने ऊपर भरोसा रखना पड़ेगा। तुम कहते हो दुनिया मेरे पे भरोसा नहीं करती, ये मेरे पे भरोसा नहीं करता, वो मेरे पे भरोसा नहीं करती। खुद पे भरोसा है? हाँ है। बोलो हाँ है, नहीं भी है तो बोलो हाँ है, है सर। स्माइल करके बोलो यस सर। सो धूम मचा दो। If you keep me daily updated about your targets on the Telegram group, जो भी मैंने आपको डाउट सपोर्ट दिया है, it will be two of us together in this six days journey. कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है, दुख आता है, शिकवा आता है, मेरे पास आओ, मैं आपकी मदद करूंगा। एंड ये छह दिन में धूम मचा देंगे। सर इन छह दिन के बाद हमें कैसे कॉन्फिडेंस आएगा कि हम धूम मचा देंगे? भाई साहब मेन चीज तो मैं आपको बताना ही भूल गया। ओ, मॉक टेस्ट पेपर वन पता है आईसीएआई का मार्केट में आ चुका है? हाँ सर, ये आप लिखोगे जैसे ही छह दिन पूरे हो जाएंगे, ये आप लिखोगे दो बजे और इसको आप लिंक पे अपलोड करोगे। आपके Telegram ग्रुप्स में एक लिंक शेयर किया गया है फॉर्म का, ठीक है सर, उसमें आपने ये एम टी पी वन अपलोड करना है और जब आप ये एम टी पी वन अपलोड करोगे आपको इवेल्युएट होके मिलेगा। ट्रस्ट मी, अगर आपने चीजों को अच्छे से गो थ्रू कर रखा होगा, पूरे सिलेबस को जैसा मैंने बताया है, कोई नहीं रोक सकता आपको बढ़िया वाले नंबर लाने से। एकदम शिद्दत से पढ़ना, इस कंफर्ट के साथ पढ़ना कि पास होने के लिए सिर्फ चालीस से पचास चाहिए। और मैं बताऊं ना, अगर आपने अपना बेस्ट दे दिया, if you are putting your best, ये जो पेपर है इतना प्यारा पेपर है ना कि इजीली आप सिक्सटी प्लस सेवेंटी प्लस इसी में स्कोर कर जाओगे। ठीक है बॉस, ठीक है सर, तो बढ़िया वाला कॉन्फिडेंस आ जाएगा। एंड सर ये पेपर चेक कराने की जिम्मेदारी मेरी है, हमने पूरी की पूरी सीए वाली फौज इकट्ठी करी है, ये लोग आपके लिए बढ़िया वाला पेपर चेक करेंगे और आपके पास पहुंचाएंगे। ठीक है, so I have full faith on you, एकदम अच्छे से बढ़िया पढ़ना है, keep me daily updated about your targets, just make sure you are keeping a smile on your face, एकदम बढ़िया वाला चेहरे पे मुस्कान रखनी है, and complete this easy challenge, because इसके लिए कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आपका पेशेंस। तो सर हम फुल टेंशन लेके पढ़ेंगे नहीं, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Happy learning to all of you, just study well and let me tell you one thing. इधर देखो, अब बस बात रह गई है सर कितने दिन की, कुछ चुनिंदा दिन की। अब बात रह गई है बस अब कुछ चुनिंदा दिन की। अब ये जो चुनिंदा दिन है ना, इसमें फर्क नहीं पड़ता आपने पहले क्या किया है, फर्क नहीं पड़ता पहले क्या किया है। अब जो आप मेहनत करोगे, अब जो आप अपना एफर्ट्स डालोगे, वो डिसाइड करेगा कि जनवरी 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 2025 में जो पास रिजल्ट निकलेगा उसमें आपका नाम होगा कि नहीं। और मैं बता रहा हूं, अगर आपने अपना बेस्ट दे दिया ना इन कुछ चुनिंदा दिनों में, जीत पक्की है, फिर अपनी जीत पक्की है, धूम मचा देंगे। ठीक है बॉस, ठीक है sir. So just make sure you are giving your best in this six days planner that I have shared for you, and trust me, मजा आ जाएगा। ऑल द बेस्ट, लगे रहो मित्रों, लगे रहो, कीप गोइंग।